नमस्कार दोस्तों, मैं Rakesh Goyal, lecturer GPC Karauli. हम इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग के chapter number three water pollution के बारे में अध्ययन कर रहे थे। हमने अभी तक WATER POLLUTION के इंट्रोडक्शन, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है वाटर की और उसके कौन-कौन से सोर्स होते हैं वाटर के, इसके बारे में अध्ययन किया था। अब हम आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि कौन-कौन से वाटर पॉल्यूटेंट्स होते हैं, ऐसे कौन-कौन से पॉल्यूटेंट्स हैं जो वाटर को पॉल्यूशन करते हैं। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिखाए गए हैं, सिक्स प्रकार के पॉल्यूटेंट्स होते हैं। फर्स्ट होता है ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स, नेक्स्ट होता है आपका अकार्बनिक या inorganic pollutants, biological pollutant, sediments, thermal pollutants और रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स। ये पॉल्यूटेंट होते हैं जो वाटर को पॉल्यूट करते हैं। तो वन वन बाई इनका डिस्कशन करते हैं कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट क्या होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। दोस्तों, जो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते हैं इसमें कार्बन की मात्रा अधिक होती है। ये जनरली अपने घरेलू कार्य जैसे किचन हो गया, आपके सीवरेज हो गया, इनसे निकलते हैं। आपके पेड़, पेड़ पौधों के अपशिष्ट, किसी प्रकार के आप रसायन यूज करते हैं या कोई ऑयल वगैरह यूज करते हैं, इनसे ये आते हैं। अब जो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते हैं इनकी ये एबिलिटी होती है कि ये जो पानी में ऑक्सीजन होती है उसको कम कर देते हैं, तो जिससे जो पानी के में जीव जंतु या जलीय जीवन होता है वो प्रभावित हो जाता है। अब इसके कौन-कौन से एग्जाम्पल है ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स के, ये है आपके DDT, two four D, detergent and ABC, इस प्रकार के ये होते हैं। तो सिंपल वर्ड में कहा जाए कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, तो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट होते हैं जो आपके वाटर में ऑक्सीजन की मात्रा को कमी कर देते हैं, जिससे उनका जल, जीव जंतुओं का जलीय जीवन प्रभावित हो जाता है। और ये आपके घरेलू कार्य, किचन्स वगैरह से, आपके सीवेज वाटर से, पेड़ पौधों से, इनसे ये निकलते हैं। नेक्स्ट आता है आपका इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। तो इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स वो होते हैं जिसमें सॉलिड्स होते हैं, जैसे आपके आयरन, मैग्नीशियम, फ्लोराइड्स, नाइट्रेट्स, इनकी मात्रा इनमें अधिक होती है। ये आपके अगर सरफेस वाटर में आ रहे हैं ये इस प्रकार के पॉल्यूटेंट्स, तो वो हो सकता है कि औद्योगिक इकाइयों से आ रहे हों। अगर ये ग्राउंड वाटर से आ रहे हैं तो ग्राउंड वाटर में क्या है कि ग्राउंड वाटर बहुत प्रकार की चट्टानों से होकर गुजरता है, तो इसके कारण इसमें सॉलिड्स की मात्रा बढ़ जाती है, तो इस कारण भी ये आ सकते हैं। तो जनरली ये आपके स्टील प्लांट हो गए, पेपर प्लांट हो गए, अन्य औद्योगिक इकाइयों से भी निकलते हैं। इसमें अम्ल, खनिज लवण, सस्पेंडेड सॉलिड्स, ऑक्साइड्स आदि होते हैं, जिसके कारण जो जल की होती है कठोरता और क्षारीयता बढ़ जाती है और जलीय जीवन नष्ट हो जाता है। तो ये तो हो गए इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स। जनरली इनको हम टीडीएस के रूप में भी मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स। तो बायोलॉजिकल पॉल्यूटेंट्स भी एक तरीके का आपका जो आपने ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स पढ़ा था उसी तरह का होता है। इसमें बायोलॉजिकल जैसे बैक्टीरियाज वगैरह भी हो सकते हैं, जो जनरली आपके घरेलू सीवेज, औद्योगिक अपशिष्ट और जो पादप और जंतुओं के अपशिष्ट पदार्थों के द्वारा आते हैं। इसमें क्योंकि मानवीय क्रियाएँ होती है तो इसमें फॉस्फोरस और नाइट्रोजन की मात्रा अधिक होती है। अगर ये जब आपके जैसे नदियों, तालाबों, झीलों में पहुंचते हैं इस प्रकार के पॉल्यूटेंट्स, तो इसके कारण यूट्रोफिकेशन हो जाता है। यूट्रोफिकेशन होता है कि जिसके कारण आपके जलीय पेड़ पौधे इनकी मात्रा में अत्यधिक वृद्धि होने लगती है और उनकी एक शैवाल, इनकी एक लेयर बन जाती है ऊपर, जिसके कारण जो नीचे आपकी मछली वगैरह हैं उनका जलीय जीवन विस्थापित हो जाता है। फिर आता है आपके सेडिमेंट्स। तो नेक्स्ट होता है आपका सेडिमेंट। जब ठोस जल में ठोस पदार्थों की मात्रा में वृद्धि हो जाती है, जैसे क्रोमियम हो सकते हैं, M O N I M N, इस इस प्रकार की धातुओं के इनके स्रोत होते हैं। तो इनकी मात्रा अगर बढ़ जाती है तो क्योंकि पानी में बहुत सारा सस्पेंशन हो जाता है, जिसके कारण सूर्य की किरणें नीचे तक, जो जल होता है उसके नीचे तक नहीं पहुंच पाती है और जो आपके मछली जो जलीय जीवन होते हैं उनका जीवन प्रभावित हो जाता है। तो अगर आपको सेडिमेंट हटाना है तो आपको रिवर्स ऑस्मिक ऑस्मोसिस की प्रक्रिया के द्वारा, जिसे हम आरओ कहते हैं, उसके द्वारा हम इसको हटा सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका थर्मल पॉल्यूटेंट्स। तो थर्मल पॉल्यूटेंट्स होता है, जैसे नाम से ही पता है कि गर्म जल। तो ये जो भी आपकी औद्योगिक इकाई होती है, जैसे परमाणुवीय, नाभिकीय, थर्मल पावर प्लांट, तो इनमें क्या है कि एक प्रकार का बॉयलर का यूज किया जाता है, जिसके कारण आपका जल गर्म हो जाता है। जब यह बाहर आता है तो इसका तापमान बहुत अधिक होता है, इसमें ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बहुत, मतलब ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं होती है।
और जब इसको छोड़ा जाता है तो इसमें किसी प्रकार का कोई जीवन यापन संभव नहीं होता है, क्योंकि जलीय जीवनों को मतलब जलीय जीव जंतुओं को अपने जीवन यापन के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। अगर उसमें ऑक्सीजन नहीं होगी तो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। फिर आता है रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स। तो जिनमें रेडियो एक्टिव की मात्रा अधिक होती है वो रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट्स कहलाते हैं। ये आपके जैसे रेडियोधर्मी अयस्कों के खनन से भी, नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र, चिकित्सा में रेडियोधर्मी पदार्थों के उपयोग और नाभिकीय परीक्षण से ये आ सकते हैं। तो ये हो गए आपके पॉल्यूटेंट्स के कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स होते हैं। इसमें हमने पढ़ा था organic, inorganic, sediment, radioactive, thermal और बायोलॉजिकल। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड। ये क्या होते हैं? तो वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड से मतलब है कि आपको शुद्ध पानी पीने के लिए वाटर में एक स्टैंडर्ड मिनरल की स्टैंडर्ड मात्रा होनी चाहिए। तो ये अलग अलग एजेंसियों द्वारा इसकी निर्धारित की गई है। इसमें आपके आईएसआई कोड होते हैं, डब्ल्यू एच ओ द्वारा मानक निर्धारित किए गए हैं कि आपके जो पीने का पानी है उसमें क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए। जैसे आपके उसमें कलर कितना होना चाहिए, उसका टीडीएस कितना होना चाहिए, टेस्ट एंड ऑर्डर कैसा होना चाहिए, टीडीएस कितना होना चाहिए, टर्बिडिटी, पीएच, कैल्शियम, मैग्नीशियम की मात्रा कितनी होनी चाहिए, नाइट्रेट्स, फ्लोराइड्स, आयरन, ये कितना होना चाहिए। ये स्टैंडर्ड्स डिसाइड करना होता है हमें जल की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए। इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। फिर आता है आपके, अगर कोई WATER POLLUTION हो जाए तो उसको किस प्रकार से नियंत्रित किया जाए या जल को प्रदूषित, प्रदूषित होने को रोकने के लिए किस प्रकार से नियंत्रण की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपके दैनिक क्रियाकलाप यूज करते हैं उससे ही ज़्यादा प्रदूषण होता है जल का। अगर कोई आपके दैनिक क्रियाकलापों द्वारा जल प्रदूषित होता है तो उसको हमें किसी दूसरे पर्पज के लिए यूज में लेना चाहिए, जैसे उसको हम सिंचाई, बागवानी इत्यादि में काम ले सकते हैं। एक चीज़ तो आपको ये ध्यान रखनी है। फिर दूसरा है कि आप जो भी आप जैसे नहाते हो, बर्तन धोते हो, कपड़े धोते हो, इन जो भी आपके डेली रूटीन के कार्य है इनको जल स्रोत के पास नहीं करना चाहिए। अगर जल स्रोत के पास भी कर रहे हो तो वो अपस्ट्रीम साइड में नहीं करने चाहिए। जो आपके जैसे नदी है उसके अपस्ट्रीम साइड की बजाय आपको उसके डाउन स्ट्रीम साइड में करना चाहिए, जिससे वो जो रिवर की सेल्फ प्यूरिफिकेशन की क्रिया के द्वारा जल शुद्ध हो जाए। इसी प्रकार से आपको मरे हुए पशु पक्षियों को और अनुपयोगी सामग्रियों को जल में नहीं विस्थापित करना चाहिए।
और आप जैसे राख, सब, इनको भी नदी में प्रवाहित नहीं करना चाहिए। और जो भी मंदिरों के आसपास पूजा पाठ होती है, उसके कारण उसमें जैसे फूल, माला और विभिन्न प्रकार के आप पूजा सामग्री यूज करते हो, उनको नदी में प्रवाहित नहीं करना चाहिए। उस नदियों के आसपास किसी प्रकार के स्नान, कपड़े धोने पर प्रतिबंध होना चाहिए, जानवरों के नहाने पर प्रतिबंध होना चाहिए और वहाँ पर कड़ा प्रतिबंध होना चाहिए। अगर जल को आप यूज़ कर रहे हो नदियों से तो उसको डायरेक्ट यूज न करके उसको उबाल कर उसको सेडिमेंट प्रक्रिया द्वारा यूज में लिया जाना चाहिए। तो ये है आपके रेमेडीज मेजर जो हमें वाटर जब यूज करते हैं तो उसमें ये अपनानी चाहिए कि किस प्रकार से हम कंट्रोल कर सकते हैं फ्रेश WATER POLLUTION को। फिर आता है आपका वेस्ट वाटर। तो वेस्ट वाटर क्या होता है? वेस्ट वाटर होता है जिस ऐसा जल जो हम किसी भी कार्य में यूज में नहीं ले सकते हैं, उसको हम वेस्ट वाटर कहते हैं। अब ये दो प्रकार का होता है आपका। अगर वो घरेलू से आता है, मतलब घरेलू क्रियाकलापों द्वारा आता है तो वो होता है डोमेस्टिक वेस्ट वाटर। अगर वो औद्योगिक इकाइयों की क्रियाविधि द्वारा आ रहा है तो उसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर। तो सबसे पहले पढ़ते हैं कि जो आपका डोमेस्टिक वेस्ट वाटर, जिसे हम म्युनिसिपल वेस्ट वाटर भी कहते हैं, वो क्या होता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसमें के अंतर्गत कौन-कौन से वेस्ट वाटर आते हैं। तो जो भी आपके घरों की क्रियाकलापों द्वारा जो भी आपका वेस्ट वाटर आता है या आपकी दुकानों, व्यावसायिक इकाइयों द्वारा जो भी वेस्ट वाटर आता है उसको हम डोमेस्टिक या म्युनिसिपल वेस्ट वाटर कहते हैं। इसके अंतर्गत आपके जैसे जानवरों का मलमूत्र हो गया, नगर का कचरा हो गया, घरों से निकलने वाला कचरा हो गया, रसोइयों, रसोइयों, स्नान घरों आदि से निकलने वाला कचरा, इस सारे कचरों को, दुकानों से निकलने वाले कचरे, इन सभी को इसमें इंक्लूड किया जाता है। तो इसको सीवेज पाइपलाइन द्वारा सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट तक या वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तक पहुंचाया जाता है और वहाँ पर इसका शुद्ध किया जाता है। अब जो एक घरेलू वेस्ट वाटर होता है, इसमें जनरली सभी प्रकार की अशुद्धियाँ होती है, जैसे इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, लेकिन इसमें जो मेनली अशुद्धि होती है वो ऑर्गेनिक अशुद्धि होती है। तो ऑर्गेनिक अशुद्धि के कारण इसको हम डायरेक्ट नहीं छोड़ सकते इस पानी को, तो इसका ट्रीटमेंट आवश्यकता होता है, क्योंकि ऑर्गेनिक अशुद्धियों में ऑर्गेनिक मात्रा होती है, जिसके कारण जो उसमें ऑक्सीजन की मात्रा को यह कमी कर देती है। अर्थात अगर इसको किसी नदी, झील, तालाब में छोड़ा जाए इस वेस्ट वाटर को, तो उसमें जितनी भी ऑक्सीजन होती है उसको वो ख़त्म कर देती है, जिससे वहाँ का जलीय जीवन यापन, जलीय जीव जंतुओं का जीवन यापन प्रभावित हो जाता है। तो इसको बिना ट्रीटमेंट के कहीं भी नहीं छोड़ा चाहिए, नहीं चाहिए। इसको ट्रीटमेंट के बाद ही किसी दूसरे कार्य में उपयोग में ले सकते हैं। फिर इसमें किस विभिन्न प्रकार की इनऑर्गेनिक अशुद्धियाँ भी होती है, जैसे खनिज तेल, अयस्क के कण, इस प्रकार की इसमें अशुद्धियाँ होती है। और इसमें बैक्टीरिया, एल्गी, वायरस आदि भी होते हैं, जो हमारे विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ जैसे टाइफाइड, पैराटाइफाइड, बुखार, कोलेरा, पोलियो आदि बीमारियाँ फैलाते हैं। तो ये तो हो गया आपका म्युनिसिपल या डोमेस्टिक वेस्ट वाटर। नेक्स्ट आता है आपका इंडस्ट्रियल वेस्ट। तो इंडस्ट्रियल वेस्ट जैसे नाम से पता है कि जो औद्योगिक इकाइयों से निकलने वाला waste water industrial waste water कहलाता है। अब ये आपकी इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रीज कोई भी हो सकती है, चाहे वो डेयरी उद्योग हो, पेपर हो, चमड़ा उद्योग हो, स्टील, रबड़, प्लास्टिक, कोयला उद्योग, टेक्सटाइल, शक्कर, इस इन सारी औद्योगिक इकाइयों से जो वेस्ट वाटर निकलता है वो इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर कहलाता है। अब इन उद्योगों से जो वेस्ट वाटर निकलता है उसमें विभिन्न प्रकार के धातुओं जैसे तांबा, जस्ता, सीसा आदि की बहुत मात्रा होती है। डिटर्जेंट होता है इसमें, पेट्रोलियम, अम्ल, क्षार, साइनाइड, आर्सेनिक और विभिन्न प्रकार के जहरीले पदार्थ होते हैं और ये काफ़ी टॉक्सिक होते हैं। तो इनका हमें डायरेक्ट सीवेज वेस्ट वाटर जो पाइपलाइन होता है उसमें भी इसको हम डायरेक्ट मिक्स नहीं कर सकते। तो पहले या तो हम उसी औद्योगिक इकाई होती है वहाँ पर इसका ट्रीटमेंट कर के इसको नदियों में, तालाबों में मिला सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारा टॉक्सिक मटेरियल होता है जो हमारे मनुष्यों और जीव जंतुओं पर बहुत ही घातक प्रभाव डालता है, यहाँ तक कि उसके जीन्स को भी यह प्रभावित कर सकता है। इससे हमारे लीवर, किडनी, जनन तंत्र, श्वसन तंत्र और तंत्रिका तंत्र आदि पर भी बहुत प्रभाव होता है। तो इसके लिए जैसे हमें अगर वेस्ट वाटर की कितना वेस्ट वाटर क्वांटिटी है, उसमें कितना ऑर्गेनिक मैटर है, घरेलू जो वेस्ट वाटर होता है उसके लिए हम generally BOD biological oxygen demand measure करते हैं। और जो इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर होता है इसमें generally COD chemical oxygen demand measure की जाती है, या BOD by COD ratio का मेजर किया जाता है इसमें।
तो ये हो गए आपके वेस्ट वाटर से संबंधित कि उसमें कौन-कौन से पॉल्यूटेंट्स होते हैं और वेस्ट वाटर के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, किस प्रकार से वेस्ट वाटर निकलता है। ये आज हमने अध्ययन किया है। अब हम नेक्स्ट क्लास में इसके इफेक्ट के बारे में और आगे अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों।